Accounting No Problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ आर्थी Teleprime की इस वीडियो सीरीज के आज के अधियाए में हम आपको बताएंगे Teleprime में Accounting Vouchers क्या हैं और साथ ही उनके उपयोग के बारे में जानकारी देंगे इसके पहले वाली वीडियो में आपने जाना कि Source Documents क्या हैं और Transaction Record करने के लिए उनकी आवशक्ता क्यों होती है इस वीडियो में हम Tally में उपयोग होने वाले Accounting Vouchers के बारे में बताएंगे Source Documents और Accounting Vouchers दोनों में आपको देखने में बहुत ही समानता मिलेगी क्योंकि ये आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं इसलिए आप इनका अध्यन बहुत ध्यान से करें जैसा कि हम सभी जानते ही हैं Accounting Cycle की शिरुवात Business Transactions से होती है Business में जितने भी Transactions होते हैं Manual Accounting में सबसे पहले उन्हें Journal में रिकॉर्ड किया जाता था पर अप Tally ने इस काम को बहुत ही सरल बनाते हुए Journal के इस्थान पर हमें Transaction Record करने के लिए अलग-अलग Vouchers दे दिये हैं इनका सबसे बड़ा लाब ये है कि इनके नाम से ही अंदाजा लग जाता है कि कौन सा Transaction किस Voucher में रिकॉर्ड होगा आईए इन Vouchers को एक-एक करके समझ लेते हैं टैली ने हमें जो Standard Accounting Vouchers दिये हैं वो है Receipt Voucher, Payment Voucher, Contra Voucher, Purchase Voucher, Sells Voucher, Debit Note Voucher, Credit Note Voucher और Journal Voucher टैली हमें ये सुविधा भी देता है कि हम इन Vouchers में अपनी जरूरत के अनुसार बदलाव कर सकते हैं यानि इनको Alter कर सकते हैं और चाहें तो नए Vouchers भी बना सकते हैं पहला है Receipt Voucher, जब व्यवसाए में नकदी या बैंक के माध्यम से व्यवसाए का स्वामी कोई पूंजी लाता है, किसी ग्रहक से Payment या Advance प्राप्त करता है या किसी अन्यकारण से प्राप्ती होती है तो इस तरह के Transaction को Receipt Voucher में रिकॉर्ड किया जाता है यहां एक बहुत ही महतुपून बात ध्यान रखें कि Cash Cells से प्राप्त होने वाली कोई भी राशी यानि प्राप्ती इस Voucher में नहीं आएगी क्योंकि Tally ने Cells के लिए अलग से Voucher बना रखा है फिर है Payment Voucher जब व्यवसाय या व्यापार में नकदी या बैंक के माध्यम से कोई भी Payment किया जाता है तो इस तरह के Transaction की Entry Payment Voucher में रिकॉर्ड की जाती है यहाँ एक बात का ध्यान रखें कि यदि आपने Cash Purchase से संबंधित कोई Payment की है तो वो इस Voucher में नहीं आएगी क्योंकि Tally ने Purchase के लिए अलग से Voucher बना रखा है फिर है Contra Voucher इसको समझने से पहले Petty Cash को समझना पड़ेगा किसी भी Website में चूटे-चूटे खर्चों जैसे वाहन खर्च, जिसमें की डीजल, पैट्रोल, मरम्मत, आदी का खर्च आ जाता है कार्टेज याने धुलाई का खर्च, पोस्टेज, स्टेशनरी, इत्यादी के लिए कुछ Cash अलग से रख दिया जाता है इस तरह के Cash को पैटी केश कहते हैं पैटी केश, Cash अकाउंट से अलग होती है क्योंकि इसका उप्योग सिर्फ छोटे-छोटे खर्च के लिए ही किया जाता है और कई कंपनियों में पैटी केश अकाउंट और केश अकाउंट दोनों ही बनाए जाते हैं आए अब kontra voucher को समझ लेते हैं इस voucher का उप्योग cash account से पैटी केश, cash account से bank account, bank account से cash account, एक bank account से दूसरे bank account में फंद ट्रांसफर करने के लिए किया जाता है यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात या है कि अभी हमने kontra voucher में जो ट्रांसफर बताएं हैं उनमें cash account और bank account दोनों ही हमारे हैं इसमें बाहर की कोई party सम्मलित नहीं है यानि contra voucher में सिर्फ वो ही transactions आते हैं जिनमें देने वाले भी हम ही होते हैं और पाने वाले भी या सरल शब्दों में कह सकते हैं कि इस voucher का उपयोग पैसा एक जेज से निकाल कर दूसरी जेब में रखने के लिए किया जाता है अब हम देखते हैं purchase voucher जब विक्रे के लिए माल या manufacturing यानि निर्माण के लिए कच्चा माल cash या credit पर खरीदा जाता है तो उस transaction को purchase voucher में record करते हैं ध्यान रखें website में जो भी स्थाई संपत्ती खरीदी जाती है उसके transaction को इसमें record नहीं किया जाता है क्योंकि इस voucher का संबंद सीधा expenses से होता है जब कि संपत्ती असेट होती है अगला है sales voucher जब व्यापार में खरीदे गए माल का विक्रे या manufacturing की स्थिती में तैयार माल का विक्रे किसी customer को cash या credit पर किया जाता है तो इस transaction को sales voucher में record करते हैं ध्यान रखें यदि व्यापसाई की कोई स्थाई संपत्ती बेजे जाती है तो उसके transaction को इसमें record नहीं किया जाता है क्योंकि इस voucher का सीधा संबंद income से होता है जबकि संपत्ती असेट होती है अब हम देखते हैं debit note voucher जब customer द्वारा किसी भी कारण से जैसे माल खराब होना जिस quality के माल का order दिया था वैसा माल नहीं होना या अन्य किसी कारण से खरीदा हुआ माल पूरा के लिए ये purchase written कहलाता है और इस तरह के transaction को record करने के लिए customer द्वारा debit note voucher का उप्योग किया जाता है इस तरह के transaction को record करते समय purchase में से कम किया जाता है कई बार customer द्वारा खरीदे गए माल में कोई शिकायत होती है और वो supplier को उस शिकायत के बारे में बताता है प्रतान करता है तो इस तरह की चूट की राशी को customer द्वारा debit note voucher में record किया जाता है credit note voucher जब किसी भी कारण से customer द्वारा supplier द्वारा बेचा गया माल पूरा या अंशिक रूप से वापस कर दिया जाता है तो supplier के लिए ये sales return कहलाती है और इसके transaction को record करने के लिए supplier द्वारा credit note voucher का उप्योग किया जाता है इस तरह के transaction को record करते समय sales में से कम किया जाता है इसी तरह यदि supplier द्वारा बेचे गये माल में customer को इशिकायत करता है और supplier उन कारणों से सहमत होकर भरपाई के रूप में customer को कुछ छूट देता है तो इस तरह के छूट को भी supplier द्वारा credit note voucher में record किया जाता है जर्नल वाउचर इस वाउचर में जो entries record की जाती है वो है opening entries, rectifying entries, transfer entries, adjustment entries, closing entries, entries regarding dishonor of checks, credit purchases and sell of things other than goods entries of goods withdrawn by the owner for personal use इन entries के बारे में हम आपको आगे की वीडियोज में समझाएंगे अभी सरवे भाशा में ये समझ लें कि जो entry हम पहले बताए किसी भी voucher में नहीं कर पाते हैं वो entries जर्नल वाउचर में की जाती है vouchers के बारे में जानने के बाद अब आप ये समझ गए होंगे कि कौन से transaction को किस voucher में record करना होता है इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको practice के लिए कुछ transactions दिखाएंगे जिन्हें आपको पहचानना है कि वे किस voucher से संबंदित है यानि उन्हें किस voucher में record करना है